हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Designs में। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही beautiful neck design. तो चलिए हम शुरू करते हैं। neck design बनाने के लिए मैंने ये बुकरम ली है जिसे मैंने ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। तो सबसे पहले हम अपने नेक की मार्किंग करेंगे। तो पहले हम नेक की चौड़ाई ले लेते हैं। चौड़ाई मैं यहाँ पे तीन इंच ले रही हूँ, यानी कि टोटल हमारे पास आ जाएगी छह इंच। तो तीन इंच को हम ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। और अब हम नेक की गहराई ले लेते हैं। तो गहराई यहाँ पे मैं चार इंच ले रही हूँ। मैं ये जीरो नेक में डिजाइन रेडी करूंगी, तो यहाँ पे मैंने गहराई चार इंच ली है। अब हम चार इंच को भी ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर देंगे। अब हमें इसके अंदर गोलाई देनी है नेक की। तो जैसे मैं आपको बताती हूँ, neck cutting करने से पहले आप मार्किंग हल्की करके देखिए, जो भी आपकी मार्किंग बिल्कुल सही आ जाए उसको आप डार्क कर लीजिए। तो अब हम बाहर वाली बुकरम ड्रॉ कर लेते हैं। तो मैं यहाँ से पौना इंच ले रही हूँ, ये देखिए एक इंच से दो पॉइंट कम। ऐसे इंची टेप को रखते हुए हम बिल्कुल बराबर बराबर मार्किंग कर लेंगे। तो ये बाहर से भी मार्क हो चुका है, ये देखिए। अब हमने क्या करना है, नेक के नीचे हमें एक कट भी देना है, तो उसे भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो वो कट हम ऊपर से ही लेंगे। ऊपर से मैं लगभग साढ़े सात इंच पे ले रही हूँ वो कट। जब ये रेडी होगा नेक तो हमारा सात इंच ही रह जाएगा, ये ज्यादा डीप नहीं होगा, साढ़े सात इंच। तो मैंने साढ़े सात इंच को ऐसे मार्क किया है। और अब हम क्या करेंगे, यहां से ये वाले नेक से यहां से हम लेंगे लगभग पौना इंच, पौना इंच पे हम एक मार्क करेंगे। ये वाले नेक से, ये वाली मार्किंग से पौना इंच लिया है मैंने। और अब इस वाली मार्किंग को हम इससे मिला देंगे ऐसे। तो ये देखिए, ये कट भी हमारा ड्रॉ हो चुका है और नेक भी हमारा ड्रॉ हो चुका है। अब हमने एक और बुकरम यहां से बाहर से ड्रॉ करनी है पौना पौना इंच की। तो चलिए उसे कर लेते हैं। तो यहां से बुकरम को सीधा रखते हुए हम पहले बाहर वाली साइड से नेक को कट कर लेते हैं। अब हम इसका अंदर वाला नेक भी कट कर लेते हैं, ये देखिए। और अब इसे, तो ये अंदर वाला नेक हो गया हमारा। और अब हम बाहर वाले नेक से ये कट को भी कट करेंगे।
तो इस कट को भी हमने कट कर दिया है और अब ये ऐसे आ जाएगा जब हम इसे रेडी करेंगे। तो पहले हम इस वाले नेक को एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं। ऐसे इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर हमने पेस्ट कर लिया था और साइड से मैंने यहाँ पे सिलाई भी लगा ली है। अब हम इसको अपनी कुर्ती पे रख के पलटेंगे। तो ये मेरी कुर्ती की सीधी साइड है। अब हम इसको ऐसे सेंटर में रखेंगे। सबसे पहले सेंटर में एक रफ स्टिच, उसके बाद बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे सिलाई। ऐसे सिलाई लग चुकी है बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे। अब हम बीच वाले फैब्रिक को कट कर देंगे। अब हम यहाँ पे छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे और सेंटर में भी यहाँ पे छोटा सा कट लगा लेंगे। और अब हम इसको ऐसे अंदर की तरफ पलट देंगे। यहाँ से कोने को बाहर को निकाल लेंगे। तो ये देखिए नेक पलट गया है और मैंने इसको अच्छे से प्रेस भी कर लिया है। अब हम इसके अंदर वाला नेक रेडी करते हैं। तो अब हम ये वाले छोटे वाले नेक को पेस्ट कर लेते हैं। ऐसे मैंने ब्लैक कलर का एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है अपनी कुर्ती के साथ का ही। अब हम इसी पे इसको पेस्ट करेंगे। तो ये मेरी पेस्टिंग वाली बुकरम है। इस तरीके से मैंने इसको प्रेस के साथ पेस्ट कर लिया है। तो ये देखिए इसको मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और बाहर से मैंने आधे आधे इंच का मार्जिन लेके एक्स्ट्रा फैब्रिक को ट्रिम कर दिया है। और एक सेम ही पीस मैंने इसी के साथ का लिया है। ये देखिए सेम बिल्कुल इसके बराबर का ही कट किया है। और अब हम इसको ऐसे रखेंगे इसके ऊपर, यहाँ से बिल्कुल इसके बराबर बराबर सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे इसको नीचे रखते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को और इसको ऐसे ऊपर रखेंगे, बिल्कुल बराबर रखते हुए हम बिल्कुल बुकरम के साथ साथ किनारी की सिलाई लगा लेंगे अंदर वाली साइड। तो अब हम इसको बीच वाले फैब्रिक को कट कर देंगे एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए। यहाँ पे छोटे छोटे कट्स। तो इसको अब हम अंदर की तरफ पलट देंगे ऐसे। तो ये देखिए पलटने के बाद ये ऐसे आ जाएगा। मैंने इसको प्रेस भी कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको बिल्कुल बाहर से हम एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए सारे फैब्रिक को ट्रिम कर देंगे।
तो ये हमारे नेक का ऐसे मैंने इसका सेंटर बना लिया है, ये इसका सेंटर है। मैं सीधी साइड पे ही मार्क कर रही हूँ आपको दिखाने के लिए, ये देखिए। और अब हम सेंटर से एक इंच इधर और एक इंच इधर, ऐसे एक इंच इधर और एक इंच इधर, ऐसे मार्क कर लेना। यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऐसे कट लगा लेंगे। जहां पे हमने मार्क किया ना उससे भी थोड़ा सा ऊपर ही आप कट लगाइए। ये वाले बुकरम ना कटने पाए, बस सिर्फ कपड़ा कपड़ा आपने कट करना है। हम क्या करेंगे, इसको अच्छी फिनिशिंग देने के लिए नीचे वाले कपड़े को ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करके एक सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे ये नीचे वाले कपड़े को हमने अंदर की तरफ फोल्ड करके एक सिलाई लगा लेनी है। ऐसे उस कट से इस कट तक हमें सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे अंदर की तरफ इसको फोल्ड करके हमने सिलाई लगा ली है। अब हम क्या करेंगे, ये वाले कपड़े को भी यहाँ ये जो कट वाला अंदर वाला कपड़ा है इसको ऐसे बिल्कुल बुकरम के साथ साथ फोल्ड करते हुए ऐसे नीचे वाले कपड़े को भी अटैच करके यहाँ पे बिल्कुल किनारे की एक सिलाई लगा देंगे यहाँ तक। तो ये देखिए, ये जो अंदर वाला कपड़ा है इसको ऐसे बिल्कुल बराबर रखते हुए ऐसे दोनों को बराबर रखते हुए यहाँ पे हमें किनारे की सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा ली है किनारे की, और ये देखिए पीछे से भी कितनी अच्छी फिनिशिंग आ गई है और आगे से भी। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक बुकरम को बुकरम के बिल्कुल किनारे किनारे मार्क कर लेंगे। तो ये दोनों तरफ मार्क हो चुका है। अब हम यहाँ से यहाँ तक इसको इंटरलॉक कर लेते हैं, इधर से इधर तक। तो मैंने इसको इंटरलॉक भी कर लिया है। अब हम इसको ऐसे नीचे की तरफ रखते हुए बिल्कुल किनारे की सिलाई से इसको स्टिच कर देंगे, और ये सिलाई हमारी मार्किंग के ऊपर ऊपर ही आनी चाहिए ऐसे। तो ऐसे ही अपनी मार्किंग के ऊपर ऊपर हम किनारे की सिलाई ऊपर तक ले आएंगे। तो ये देखिए ऐसे हमारा ये नेक रेडी हो गया है। तो ये देखिए पीछे से भी कितनी अच्छी फिनिशिंग आ गई है। तो पीछे वाला जो नेक आपने रेडी करना है वो अंदर वाले नेक के बराबर ही कट करना है। छह इंच हमने ब्रॉड रखा था ये वाला नेक, तो आपने छह इंच ही पीछे भी ब्रॉड रख के नेक को कट करना है।
तो पहनने के बाद ये ऐसे आ जाएगा। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.